कॉंग्रिस की पुर्व प्रदेश अध्यक्ष किशोर उपाध ध्याई ने पत्रकार वारता कर सरकार पर लापरवाही बरतने का आरोप लगाया है उनका आरोप है कि सरकार ने सभी विवसाओं को बंद किया है लेकिन शराप की दुकानों को राद 10 बचे तक खुला रखने का आदेश दिया बाकी किसी विवसाई के बारे में सरकार कोई ध्यान नहीं दे रही उन्होंने कहा कि कोर्णा से चारधाम यात्रा प्रभावित हुई है जिससे वाहन विवसाई को काफी समस्याए हो रही है किसानी का चेतर है जो है चीजे खतम होने के ख़गार करें हैं सरकार सोई हुई है